नमस्कार मैं हूँ आचल मित्तल और आप देख रहे हैं तेज तर्रार कम उम्र में हाट अटाक के मामले आए दिन बढ़ते जा रहे हैं जिसे कारण ये एक चिंता का विशे भी बन रहा है फिर चाहे वो कोई बॉलिवुट सेलिबरिटी हो या आम इंसान या फिर जिम करता कोई शक्स हाट अटाक के मामले किसी को भी नहीं छोड़ रहे अब ऐसा ही एक मामला इंदौर शहर से सामने आ रहा है जहां पर महज 18 वर्ष के चात्र को कथित तौर पर हाट अटाक आ जाता है अब क्या है ये पूरा मामला मैं आपको बताती हूँ दरसल उस चात्र का नाम राजा माधव बताया जा रहा है जिनकी उम्र महज 18 वर्ष थी वो इंदौर के एक निजी कोचिंग सेंटर में बैट कर कोचिंग ले रहे थे तभी अचानक से उनके सीने में दर्द उड़ता है जिसके बाद उन्हें अस्पताया ले जाया जाता है जहां पर उन्हें मृत घोशित कर दिया जाता है अब इस पूरे मामले की एक CCTV फुटेज इंटरनेट पर बहुत जादा वाइरल हो रही है सबसे पहले आप उस फुटेज पर नज़र डालिए इस फुटेज में आप लोगोंने भी देखा होगा कि किक स तरीके से उस चाथर को अच्छानक से सीने में दर्द हो जाता है अब ये फुटेज सोशल मीडिया पर तेजी से वारेल हो रही है इस सीने में दर्द के बाद उस चातर को नजदी के अस्पताल ले जाया जाता है जहां पर डॉक्टर उसे मृत घोशित कर देते हैं मैं आपको बता दू कि वो इस निजी कोचिंग सेंटर में पी एसी एक्जाम की तैयारी कर रहा था 18 वर्ष उसकी महज आयू थी उसका सपना था बड़ा ओफिसर बनने का लेकिन अब वो सपना पूरा नहीं हुपाया क्योंकि उसको हार्ट अटेक आ गया अब ये सवाल उड़ता है कि आखिरकार उस चातर को हार्ट अटेक आया था या नहीं लेकिन अगर उस चातर को हार्ट अटेक आया होगा तो इस तरीके से कम उमर में हार्ट अटेक के जो मामले सामने आ रहे हैं वो यकीनन चिंता का विशे बन रहे हैं कि आखिर कारितनी कम उम्र में किसी शक्स को हाट अटाक आ कैसे सकता है फिर चाहे वो कोई बॉलिवुड सेलिबरिटी हो या फिर कोई आव इंसान या फिर कोई जिम करता शक्स हर कोई इन दिनों हाट अटाक की चपेट में आ रहा है जो की काफी ज़ादा मुख्या कारण मिंटा जा रहा है परिशानी का अब एक बार फिर से उस वीडियो पर नज़र डाली उस वीडियो में आप लोगों को नज़र आएगा कि किस तरीके से उस चातर को बीच कक्षा में अचानक से सीने में दर्द उट गया उसके बाद उसके दोस्त और टीचर्ज उन्हें अस्पताल वहाँ पर लेकर गए उनके परिवार भी वहाँ पर पहुचा परिवार ये नजारा देखकर सत्ते में पढ़ गया था क्योंकि उन्हें विश्वास ही नहीं हुआ कि महज 18 साल के उमर में उनके बेटे को हार्ट अटाक आ गया अब आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ राय है हमारे साथ कॉमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें आज के लिए इतना ही बाके खबरों के लिए बने रहें तेज तर्रार के साथ अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इससे लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल न भूले इसके साथ ही हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ बैर आइकन भी जरूर दबाएं ताकि दिल्ली से जुड़ी तमाम खबरों के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचे